तो फाइनली वो पल आ चुका है जब Bitcoin का ETF मार्केट में अप्रूवल हो चुका है और हमारे प्यारे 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 गैरी गेंसलर ने ये हमें खबर दी कि ETF जो है ईपीटी यानी कि आ चुका है मार्केट के अंदर। और अब होगा क्या, Bitcoin का प्राइस एक नई ऊंचाइयाँ छू सकता है। ऐसा क्यों हो सकता है मैं आपको इस वीडियो के अंदर बताऊंगा। और BTC का प्राइस रात को क्यों नहीं बढ़ा इस बारे में भी बात करेंगे। ये जो है बड़ा टेंशन में डाल दिया लोगों को, ना सेल ऑफ आया ना यहाँ पे बड़ा ऊपर की तरफ, इसके बारे में मैं बताऊंगा। बाकी इथेरियम ने तो कमाल ही कर दिया रात को, ऐसा लग रहा था कि Bitcoin का ETF नहीं आया, इथेरियम का ETF आया। इथेरियम ने बहुत अच्छा रिस्पांस दिया। मैंने कल को दिन आप प्रिडिक्शन भी करी थी एक, वो मैं आपको आगे दिखाऊंगा कि कौन सी प्रिडिक्शन थी। उसके बाद आगे क्या होने वाला है, एलॉन मस्क क्या बोल रहे हैं इस बारे में भी बात करेंगे। साथ में ब्लूमबर्ग की खबर क्या आ रही है, एक ज़बरदस्त खबर है, उसको भी यहाँ पे पकड़ेंगे। उससे मैंने आकलन लगाया कि BTC का प्राइस जो है आज के दिन कितना राइज हो सकता है, मतलब ऊंचाइयां छुएगा फिर ये डाउन साइड जाएगा, इस बारे में बात करेंगे। मार्केट में ज़बरदस्त फोमो होने वाली है यकीनन तौर पे, और कुछ ऑल्ट कॉइन्स मुझे नज़र आ रहे हैं जहां पे आप अपनी बाइंग कर सकते हो। अभी भी मौका है, ऑल्ट कॉइन्स कुछ खास नहीं बढ़े हैं तो कुछ ऑल्ट कॉइन्स हैं मेरी नज़र में, तो वो मैं आपसे शेयर करूंगा इस वीडियो के अंदर। और कल के दिन आपने बहुत ज़्यादा प्यार दिया, लगभग साढ़े चार सौ के करीब लाइक करे, बट हमारा टारगेट गाइस पाँच सौ लाइक का था, तो वो शायद भूल गए आप। तो इस वीडियो में एम करते हैं five hundred to six hundred likes का। मेक श्योर ज़रूर करना, दिल से करना, बहुत मेहनत करते हैं आपके लिए यार। और बहुत सारे कमेंट्स आए, वो भी ज़रूर करना, मैं हमेशा आपके कमेंट पढ़ता हूँ, ये भी याद रखना हमेशा। तो कमेंट ज़रूर करना आपने, वो इंपॉर्टेंट है हमारे लिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। मेरा नाम है Rony kapoor और आप देख रहे हैं Learn with Rony kapoor। तो कल के दिन एक इतिहास बना जहां पे Bitcoin का ETF अप्रूवल हुआ और गैरी गेंसलर ने ये काम किया, ये मतलब शुभ काम किया। पहले बहुत सारी फेक न्यूज़ हमें देखने को मिली, उसकी वजह से BTC का प्राइस ऊपर नीचे ऊपर नीचे करता रहा। मतलब अगर आप लिक्विडेशन चार्ट में देखोगे ना तो सारा इन्होंने खाली कर दिया मार्केट, इन्होंने पूरा बेच डाला मार्केट को, एक्सचेंजेस ने मिलके, मैनिपुलेशन जो वेल्स ने करी है, बहुत सारा मार्केट लिक्विडेशन है ही नहीं, किसी भी पासे आपको नजर नहीं आएगी। ये वन मंथ का चार्ट खोला हुआ है मैंने हीट मैप का, लिक्विडेशन हीट मैप में अगर आप देखोगे तो जीरो सा, सुपड़ा साफ कर दिया मार्केट का। तो इससे पता लगता है मैनिपुलेशन तो पूरी हुई, but end of the day क्या हुआ, ETF आ चुका है। ईटीपी यानी ETF अब ट्रेड होगा आज के दिन, और उसके ट्रेड होने से क्या हो सकता है इस बारे में बात करेंगे, क्योंकि BTC का प्राइस तो बढ़ा नहीं, तो आगे क्या हो सकता है। देखो BTC का प्राइस आज के दिन जब यूएस का मार्केट खुलेगा तब बढ़ सकता है, न्यूज आ सकती है, हमें देखने को मिल सकती है, क्योंकि ब्लूमबर्ग का क्या कहना है, ब्लूमबर्ग का ये कहना है कि 4 billion in spot bitcoin ETF inflow आ सकता है पहले दिन ट्रेडिंग के, यानी आज शाम को जब ये लिस्टेड होंगे एक्सचेंजेस पे तो यहाँ पे एक बड़ा इनफ्लो आ सकता है, जैसे नैस्डैक वगैरह में ये लिस्टेड हो सकते हैं और बहुत सारे चीज़ों में लिस्टेड होंगे तो न्यूज़ हमें बहुत इनफ्लो होती हुई नज़र आएगी। तो हो सकता है ऐसी भी न्यूज़ निकल के आए जी ब्लैक रॉक ने इतना खरीद लिया, उसने इतना खरीद लिया, क्योंकि ट्रेडिंग स्टार्ट हो जाएगी ना ऑफिशियली। और ये लोग कभी भी एक्सचेंजेस से नहीं खरीदेंगे, ये लोग प्रेफर करेंगे गवर्नमेंट की वेबसाइट पे जो है यहाँ पे ट्रेडिंग हो, वहाँ पे हम लोग जो है ट्रेड करें, वहाँ पे हम लोग खरीदें। तो बहुत सारी चीज़ें होने वाली हैं BTC के अंदर और मुझे लगता है कि BTC का प्राइस आज के दिन बहुत राइज कर सकता है। मतलब आज न्यूज़ आएंगी और वो सारी न्यूज़ अच्छी हो सकती है। अभी देखोगे BTC का प्राइस अगर आप नोटिस करोगे तो 47 के नीचे ट्रेड कर रहा है और जब ये ब्रेकआउट आएगा ना 47 के ऊपर तो बहुत खतरनाक मूव आ सकता है। सीधा 48,000 से 50,000 का आज के दिन मूव आ सकता है, क्योंकि कल लोग एक्सपेक्ट करके बैठे थे इंक्लूडिंग मी, बट ऐसा नहीं हुआ। हर चीज़ ज़रूरी नहीं है हम जैसा सोचें वैसी हो। और कल के दिन मैंने भाई इथीरियम का प्रिडिक्शन किया था, तो टेलीग्राम पे नहीं हो ना तो ज़रूर आ जाओ। ये प्रिडिक्शन था और अगर आप जाके चेक कर लेना एक बारी मेरे टेलीग्राम पे, ये साढ़े बारह बजे सुबह का प्रिडिक्शन था और यहाँ पे मैंने क्लियर कट डाला हुआ था, सारी चीज़ें डाली। तो टेलीग्राम ज़रूर ज्वाइन रखना भाइयों, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है। और इथेरियम में ज़बरदस्त प्रॉफिट हुआ सबका, इंक्लूडिंग लाइव में भी मैंने ये बात बोली थी कि इथेरियम ब्रेक कर सकता है। बहुत टाइम से जो है इथेरियम घूम रहा था इस एरिया पे और सीधा मैंने तो 2500 डॉलर का दिया था, यहाँ तो 2600 डॉलर पे चले गया, तो 10% की एक ज़बरदस्त रैली करी इथेरियम ने। तो अभी के दिन क्या हो सकता है, देखो इतनी सारी बातें हो रही हैं कि ब्लूमबर्ग ये बोल रहा है कि फोर बिलियन के करीब यहाँ पे आ सकता है और डायरेक्टली यहाँ पे बोला गया कि ब्लैक रॉक भी माल खरीद सकता है अपना दो बिलियन के करीब। 11 ट्रिलियन मार्केट का जो है मालिक है ब्लैक रॉक अकेला। तो ये बहुत ही ज़्यादा यहाँ पे फोमो क्रिएट कर सकता है इन्वेस्टर्स के अंदर और मेरे हिसाब से होगा भी ऐसा ही। तो आप नज़र बना के रखो, BTC का ब्रेकआउट पे वेट करो, ब्रेकआउट पे ट्रेड करो, कोशिश करो जैसे वन आवर का कैंडल है ये न्यूज़ पे वेट करो और शाम को हम लोग लाइव होंगे वहाँ पे ज़रूर जुड़ना, तो वहाँ से भी हमें आइडिया लगेगा जब यूएस का मार्केट खुलेगा। उसके साथ ARB का मैंने बहुत टाइम पहले कॉल दिया था और ARB का लोगों ने बहुत तारीफ़ करी। तो अगर टेलीग्राम देखोगे तो ARB में लोगों ने बहुत ज़बरदस्त प्रॉफिट कमाया और ये चीज़ पॉसिबल हो सकी जो आपने ट्रस्ट दिखाया। ARB ने ज़बरदस्त परफॉर्म किया, उसका रीज़न था हमने बॉटम पे पिक किया था, बॉटम पे, ठीक है। अब काफ़ी लोग टेंशन में हैं जीटीयू के बारे में कि तूने मतलब बहुत गालियाँ दी है लोगों ने मुझे इसके लिए, जीटीयू के लिए। ये मुझे पता है, मैं लाइव करता हूँ तो लोग बहुत बोलते हैं फालतू। और यहाँ से जीटीयू देखो अभी भी अच्छा खासा परफॉर्म कर रहा है, पैंतालीस परसेंट का ये मूव दे चुका है भाइयों नीचे से, और अभी ये ब्रेकआउट कर चुका है जीटीयू, तो अब ये सपोर्ट बना सकता है one point eight two seven का, और ये सपोर्ट बनता है तो एक अच्छी चीज़ हो जाएगी। नेक्स्ट टारगेट जीटीयू का हो सकता है two point two nine zero का, और लास्ट टारगेट आपको ये वाला एरिया का मिल सकता है। तो तीन डॉलर तक ये जा सकता है।
जिस तरीके के मार्केट के हालात हैं तो होल्ड रखो, टाइट होल्ड रखो। ARB में ऐसे प्रॉफिट नहीं मिला, लोगों ने ट्रस्ट दिखाया तब मिला, बट आप लोग नए हो तो डर जाते हो, तो कोशिश करा करो, ट्रस्ट दिखाया करो, ताकि यार हमें भी हिम्मत मिले कि नहीं यार हम लोग भी आगे बता सके। तो होल्ड जो होता है ना वो गोल्ड होता है, ये बात हमेशा याद रखना। तो अभी सोलाना के बारे में बात कर लेते हैं, ठीक है। सोलाना में क्या है कि ये ब्रेकआउट की तरफ खड़ा हुआ भाई, इसका एक touch, second touch, third touch, ये ब्रेकआउट करेगा 102 डॉलर का, तो सीधा आपको 112 डॉलर पे नजर आएगा सोलाना। तो सोलाना पे कड़ी नजर रखना, 112 का ब्रेकआउट आएगा तो नजर आएगा आपको 138 डॉलर तक। ये पेंडिंग है इसका मूव, तो डेफिनेटली ये मूव कर सकता है, इस पे नजर रखना। 4 आवर का कैंडल मैंने लगाया हुआ, तो 4 आवर में आप यहाँ पे ट्रेड कर सकते हो। तो वेट करो, अपॉर्चुनिटी देखो, 1:30 बजे के करीब क्लोजिंग होगी इसकी दोपहर में, तो वहाँ पे वेट करो, देखो ऑब्जर्व करो, यहाँ से ये ब्रेकआउट कर सकता है सोलाना। उसके बाद ADA में भी बहुत अच्छा मूव लग रहा है, ADA भी आने वाले दिनों में 79 तक जा सकता है, जो दिख रहा है चार्ट्स के अंदर। तो ADA का भी वेट करो, ये बिल्कुल ब्रेकआउट पे है। अगर आप देखोगे तो ये जो हमारी बाइंग लेवल था उसी से ये उठा है। I hope आपने यहाँ पे बाय किया हो, क्योंकि मैं हमेशा लाइव में चीज़ें बताता रहता हूँ, उसके साथ चार्ट्स जो है शेयर करता रहता हूँ टेलीग्राम पे, तो ये सारी चीज़ें आप नोटिस करते रहो। और जीटीयू का मैं बता चुका हूँ। उसके बाद यार मेरे को ना वू में भी बहुत अच्छा मूव नज़र आ रहा है। वू क्या चक्कर है, वू कंसोलिडेशन कर रहा है बड़े दिनों से, और वू अगर ब्रेक करता है चौतालीस बारह को तो भाई सीधा 50 तक जाता हुआ नजर आएगा वू। वू पे भी नज़र रखना, क्योंकि वू के आगे बहुत बड़ा मूव पड़ा हुआ है, तो ये सारा मूव पड़ा हुआ है। मैंने यहाँ पे अलार्म लगाया हुआ है, जैसी ये ब्रेक करेगा मुझे यहाँ पे जो है नोटिफिकेशन आ जाएगा। उसके बाद पर्प की बात करें, पर्प भी मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। पर्प का जो रेजिस्टेंस है वो है one point one point four two zero के पास, तो ये वाला एरिया अगर ब्रेक करता है पर्प तो डेफिनेटली मूव आ सकता है। डब्ल्यू पैटर्न इसने बनाया था और डब्ल्यू पैटर्न का ये ऑलरेडी ब्रेकआउट कर चुका है, बट अगेन ये थोड़ा वॉलेटाइल कॉइन है क्योंकि मार्केट कैप छोटी है ना इसकी, तो ये वाला एरिया ब्रेक करते पर्प भी जा सकता है। मेरे हिसाब से यहाँ से भी अच्छा मूव ले सकता है पर्प, तो पर्प पे भी नज़र रखना, बहुत अच्छा लग रहा है मुझे, तो इसके इसको बहुत अच्छे से नज़र रखना। और इसका जो स्टॉप लॉस है वो बनेगा 1.2041 के पास, ठीक है, 1.2014 के पास। तो ये एरिया बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा पर्प का, यहाँ से उठ सकता है पर्प भी। उसके साथ लीवर, लीवर भी एक अच्छा मूव दिखा रहा है। <clears throat> लीवर इस टाइम में ट्रेड कर रहा है, ब्रेकआउट आया और लीवर में भी एक ब्रेकआउट आया। अब लीवर अगर इसको क्रॉस करता है 1648 को तो लीवर में भी एक अच्छा मूव आ सकता है। लीवर भी जो है एक अच्छी खासी रैली कर सकता है, तो लीवर पे भी नज़र रखना। ये सारे कॉइन्स हैं जिनमें वॉल्यूम आ सकता है जो मुझे नजर आए, और भी कॉइन है बल्कि वो चीज़ें हम लोग डिस्कस करेंगे लाइव के अंदर आज शाम को, तो वहाँ पे आप जुड़ सकते हो मेरे साथ। बाकी गाइज ये था आज का वीडियो, I hope आपको लर्निंग मिली हो, समझ आया हो कि क्या हुआ है। तो एक लाइक अपने फ्रेंड्स को ज़रूर शेयर कर देना वीडियो, और कमेंट करना मत भूलना। तो मिलता हूँ मैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए guys good bye, take care.